नमस्कार, nagpur HULCHAL में आपका स्वागत है। तो आइए नजर डालते हैं nagpur की विविध हलचल पर।
दयानंद आर्य कन्या महाविद्यालय की ओर से तथा करियर कट्टा के संयुक्त तत्वावधान में यूपीएससी, एमपीएससी परीक्षा में आईएएस ऑफिसर बनने के लिए जरूरी तैयारी विषय पर वेबिनार का आयोजन किया गया। मुख्य वक्ता के रूप में रिसोर्स पर्सन यशवंत शितोले, अध्यक्ष महाराष्ट्र राज्य सूचना तंत्रज्ञान सहायता केंद्र वेबिनार में उपस्थित थे। उन्होंने स्पर्धा परीक्षा के संदर्भ में परीक्षा के लिए पात्रता क्या होनी चाहिए तथा समय का उपयोग कैसे करना चाहिए और भी कई महत्वपूर्ण बातें समझाई। ग्रेजुएशन होने के बाद महिलाओं ने लघु उद्योग क्षेत्र में पहल करनी चाहिए तथा उद्यमी बनना चाहिए तथा खुद का लघु उद्योग शुरू करना चाहिए। ऐसे कई महत्वपूर्ण पहलुओं पर उन्होंने प्रकाश डाला। प्राचार्य डॉक्टर श्रद्धा अनिल कुमार ने स्वागत भाषण में कहा कि आज के स्पर्धा के दौर में नौकरी हेतु आवेदन के लिए आईएएस, आईपीएस बनना जरूरी है। उसके लिए कड़ी मेहनत, लगन और पढ़ाई करने की आवश्यकता है। डॉक्टर मीना बाल पांडे ने कार्यक्रम का संचालन किया तथा अतिथियों का परिचय दिया। डॉक्टर बबीता थूल ने अतिथियों का आभार प्रदर्शन किया। कार्यक्रम सफल बनाने हेतु सभी स्टाफ तथा छात्राओं का महत्वपूर्ण योगदान रहा। हाल ही में सावनेर स्थित अरविंद इंडो पब्लिक स्कूल में टीकाकरण शिविर का आयोजन किया गया। केलवत प्राथमिक चिकित्सा केंद्र द्वारा कक्षा नौवीं एवं दसवीं के विद्यार्थियों को कोविड 19 का पहला डोज दिया गया। दूसरा डोज उन्हें 28 दिनों के बाद दिया जाएगा। कार्यक्रम के सफलतार्थ प्राथमिक चिकित्सा केंद्र केलवत के स्टाफ का विशेष योगदान रहा। पालकों ने भी शिविर को सफलतापूर्वक संपन्न कराने में यथासंभव सहयोग दिया। वैक्सीन कैंप के लिए स्कूलों ने दो अलग-अलग कक्ष की व्यवस्था की थी। एक कक्ष में टीकाकरण जारी था तो दूसरे में निरीक्षण की व्यवस्था की गई थी। टीका लगाने के बाद सभी विद्यार्थी निरीक्षण कक्ष में 20 मिनट से लेकर आधे घंटे तक शिक्षकों की निगरानी में बैठे रहे। उसके बाद सभी विद्यार्थी अपने-अपने पालकों के साथ घर चले गए। किसी भी विद्यार्थी को वैक्सीनेशन के दौरान और वैक्सीनेशन के बाद किसी भी तरीके का शारीरिक कष्ट नहीं हुआ। स्कूल के प्राचार्य राजेंद्र मिश्रा ने टीकाकरण शिविर को सफल बनाने में सहयोगी सभी महानुभावों का अभिनंदन किया। अरविंद बाबू देशमुख प्रतिष्ठान के कार्यकारी अध्यक्ष एवं पूर्व विधायक डॉक्टर आशीष देशमुख ने स्कूल के सराहनीय उपक्रम की तारीफ की। हाल ही में रामदास पेठ जैन मंदिर में मोहनखेड़ा के राजेंद्र सुरेश्वर महाराज की अष्टप्रकारी पूजा का भव्य आयोजन किया गया। पूजा कार्यक्रम के आयोजन में अशोक डोसी, महेंद्र लोढ़ा, स्वप्निल डोसी, शासनवीर युवक मंडल की ओर से अमन व सार्थक सिंगी, चिराग संघवी, संभव पगारिया, संभव डोसी, तपन नाहर, आर डी पारख, स्नेहलता डोसी, मधु डोसी, संगीता संघवी आदि ने महत्वपूर्ण योगदान दिया। पूजा प्रक्रिया हंसा पारेख, भावना मानावत की देखरेख में संपन्न हुई। डेकोरेशन गौतम बेतके के निर्देशन में हुआ। पुष्प सजावट सुशीला बोथरा, शशि पटेल, मधु भाचावत ने की। कार्यक्रम में निखिल कुसुमाकर, विनोद फतेहपुरिया, प्रफुल्ल खिवसरा, संजय पगारिया, अभयराज कोठारी, देवेंद्र पारेख, रेखा पिपाड़ा, दिलीप पंचोली आदि श्रद्धालुगण उपस्थित थे।
जेसीआई Nagpur मेट्रो के अंबेडकर सभागार में तेरहवें शपथ ग्रहण समारोह का आयोजन किया गया। अध्यक्ष के पद पर अपना कार्यकाल पूरा करने के बाद एचजीएफ लोकेश नांदेड़कर ने वर्ष 2022 के लिए जेसी निताली तागड़े को अध्यक्ष पद सौंप दिया। इस कार्यक्रम में वर्ष 2022 के लिए सचिव जेसी लकीशा कुंदन, कोषाध्यक्ष JC Vijay Kumar, JC Aarti Raut, JC Rajbodhi, JC Mamta Karade, JC Prashant Ninave, JC Lalita Tagade, यह पांच उपाध्यक्षगण JC Vijay Lakshmi Hazare, JC Suvarna Manekar, JC Jayoti Lingayat, JC Usha Gingule, JC Rajendra Wadalkar, JC Kirti Belkar और जेसी अमोल खोबरागड़े यह सात निदेशक गण तथा जूनियर जेसी महेश कुंदन ने शपथ ली। मुख्य अतिथि के रूप में अविनाश ठाकरे, मुख्य वक्ता पास्ट जोन अध्यक्ष पीपीपी योगिता जायसवाल, विशेष अतिथि के रूप में जेएफएम आनंद शर्मा, जोन उपाध्यक्ष JC A Ashish Agarwal, HGF Usha Nandedkar, पूर्व अध्यक्ष JC Preeti Pradhan, JC Laxmikant, JC PR Bhoskar की उपस्थिति रही। आज के व्यंग्यकार को परिवर्तन के लिए ज्वलंत मुद्दों पर लिखने की जरूरत है। व्यंग्य लिखना असहमत होना है, असहमत होना ही लोकतांत्रिक होना है और लोकतांत्रिक होना ही सहिष्णु होना है। दुर्भाग्य से आज की परिस्थितियों में व्यंग्यकार असहमत नहीं है। यह विचार प्रख्यात व्यंग्य आलोचक डॉक्टर रमेश तिवारी ने व्यक्त किए। समकालीन व्यंग्य समूह की ओर से शब्द निरंतर विमर्श श्रृंखला में वर्तमान समय और व्यंग्य के मूलभूत प्रश्न विषय पर एक ऑनलाइन व्याख्यान का आयोजन किया गया था, जिसमें बतौर मुख्य वक्ता डॉक्टर तिवारी बोल रहे थे। सहभागी वक्ताओं में दिलीप तेतरवे, मधु आचार्य, आशावादी, डॉक्टर स्नेहलता पाठक, शांतिलाल जैन, कैलाश मंडलेकर, रेणु देवपुरा का समावेश था। समकालीन व्यंग्य समूह के मुख्य एडमिन रामस्वरूप दीक्षित प्रमुखता से उपस्थित थे। मधु आचार्य आशावादी ने कहा कि व्यंग्यकार का नजरिया स्पष्ट होना चाहिए कि वह किसके साथ खड़ा है। वह अपने समय के सच को पहचाने और सत्ता का विरोध करे। कैलाश मंडलेकर ने कहा कि हरिशंकर परसाई की परंपरा का व्यंग्यकार होना पड़ेगा, तभी सार्थक व्यंग्य लिखे जा सकेंगे। रेणु देवपुरा ने कहा कि व्यंग्य हथौड़े की तरह चोट करे। शांतिलाल जैन ने कहा कि व्यंग्य लेखन जन सरोकारों से जुड़ा होना चाहिए। हाल ही में पुलिस उपायुक्त जोन वन लोहित मतानी ने वाड़ी क्षेत्र में ट्रक ड्राइवरों के साथ एक विशेष चर्चा सत्र का आयोजन किया। इस बैठक में जिला प्रशासन द्वारा जारी कोरोना से संबंधित गाइडलाइन को सख्ती से पालन करने का आह्वान किया गया ताकि कोरोना के प्रसार को रोका जा सके। वाड़ी के वड़धामना परिसर में आयोजित इस बैठक में कई ट्रांसपोर्टर विशेष रूप से उपस्थित रहे। इस दौरान ट्रांसपोर्टरों ने अपनी विभिन्न समस्याओं के बारे में भी डीसीपी लोहित मतानी से चर्चा की। इससे पूर्व एक महीना पहले इस तरह की एक बैठक आयोजित की गई थी, जिसमें ट्रांसपोर्टरों ने परिसर में बढ़ रही आपराधिक घटनाओं की रोकथाम के लिए वड़धामना में पुलिस चौकी स्थापित करने की बात कही थी। अब जबकि वहां पर पुलिस चौकी स्थापित हुई है, उसके बाद परिसर में आपराधिक मामलों में कमी आई है।
हंगामा डिजिटल मीडिया के स्वामित्व वाले एक leading video on demand platform Hungama Play ने अपनी ब्लॉकबस्टर हंगामा ओरिजिनल डैमेज का तीसरा सीजन लॉन्च किया। पहले दो सीजन की तरह डैमेज थ्री एक साइकोलॉजिकल क्राइम ड्रामा है, जिसकी कहानी एक मजबूत महिला किरदार के इर्द गिर्द घूमती है। इस सीजन की नई कहानी में आमना शरीफ और श्रेनु पारिक लीड किरदारों में शामिल है। डैमेज थ्री में पुलकित बांगिया, यश भाटिया, विभूति उपाध्याय और अमन वर्मा भी अहम भूमिका निभा रहे हैं। शो का निर्देशन एकांत बबानी ने किया है, जबकि एंडेमोल शाइन इंडिया इसके निर्माता है। शो अब हंगामा प्ले और पार्टनर नेटवर्क्स पर स्ट्रीम के लिए उपलब्ध होगा। सीजन की कहानी में रश्मि आमना शरीफ एक जिद्दी पुलिस ऑफिसर है जो अपनी दिलेरी के लिए जानी जाती है। पुलिसिंग को आमतौर पर पुरुष प्रधान प्रोफेशन के रूप में माना जाता है, लेकिन एक मजबूत पुलिस वाली के रूप में रश्मि ने अपने सहकर्मियों और लोगों के बीच इस मिथक को तोड़ दिया है। वहीं दूसरी ओर शनाया श्रेनु पारिक एक खोजी पत्रकार है, जिसका पाथ ब्रेकिंग स्टोरी की तलाश में रश्मि से सामना होता है। फीमेल सुपर कॉप की स्टोरी हिट होने के बाद शनाया ब्रेकिंग न्यूज़ पाने के लिए किसी भी हद तक जाने के लिए तैयार है।
नेताजी सुभाष चंद्र बोस की 150वीं जयंती के अवसर पर शहर के विविध स्थानों पर उनके पुतलों पर माल्यार्पण कर उनका अभिवादन किया गया। रविवार को महापौर दयाशंकर तिवारी ने मानस चौक स्थित नेताजी के पुतले पर माल्यार्पण कर उनका अभिवादन किया। मनपा मुख्यालय में भी महापौर दयाशंकर तिवारी ने नेताजी सुभाष चंद्र बोस की तस्वीर पर माल्यार्पण कर उनका अभिवादन किया। इसके अलावा सतरंजीपुरा में भी नेताजी सुभाष चंद्र बोस का शहर के गणमान्य व्यक्तियों ने अभिवादन किया। इन तमाम कार्यक्रमों में महापौर दयाशंकर तिवारी, राष्ट्रवादी कांग्रेस के नेता एवं नगर सेवक दुनेश्वर पेठे, पूर्व विधायक दीनानाथ पडोले, मनपा के जनसंपर्क अधिकारी मनीष सोनी, ज्वाला धोटे, यशवंत तेलंग, भूपेश चटर्जी, अग्निशमन विभाग के कर्मचारी दिलीप देवगड़े, शुभम बावने आदि मान्यवर उपस्थित थे। शिवसेना के संस्थापक बाला साहेब ठाकरे की जयंती के अवसर पर रविवार को मनपा मुख्यालय में उनकी तस्वीर पर माल्यार्पण कर उनका अभिवादन किया गया। मनपा मुख्यालय के डॉक्टर पंजाबराव देशमुख स्मृति स्थायी समिति सभागार में बाला साहेब ठाकरे की तस्वीर पर महापौर दयाशंकर तिवारी ने माल्यार्पण कर शहरवासियों की ओर से उनका अभिवादन किया। इस अवसर पर मनपा के जनसंपर्क अधिकारी मनीष सोनी, अग्निशमन विभाग के कर्मचारी दिलीप देवगड़े, शुभम बावने आदि मान्यवर उपस्थित थे। नेताजी सुभाष चंद्र बोस और शिवसेना प्रमुख बाला साहेब ठाकरे की जयंती के अवसर पर काटोल रोड स्थित महावितरण के विद्युत भवन कार्यालय में उनकी तस्वीर चित्र पर माल्यार्पण कर अभिवादन किया गया। इस प्रकार नेताजी सुभाष चंद्र बोस और शिवसेना प्रमुख बाला साहेब ठाकरे की जयंती के अवसर पर Nagpur प्रादेशिक और जोनल कार्यालय में भी माल्यार्पण किया गया। इस अवसर पर सुहास रंगारी, क्षेत्रीय निदेशक Nagpur रेंज दिलीप डोडके, मुख्य अभियंता Nagpur सर्कल राजेंद्र गिरी, कार्यकारी अभियंता मधुसूदन मराठे, संयुक्त मुख्य औद्योगिक संबंध अधिकारी सचिन लहाने, उप मुख्य संपर्क अधिकारी मधुकर सुरवड़े, इंजीनियर्स एसोसिएशन के महासचिव हिरुलकर आदि मान्यवर उपस्थित थे। सावनेर में अरविंद इंडो पब्लिक स्कूल में आज़ाद हिंद फौज के संस्थापक नेताजी सुभाष चंद्र बोस की 125वीं जयंती ऑनलाइन तरीके से मनाई गई। तुम मुझे खून दो, मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा का नारा देने वाले नेताजी को स्कूली विद्यार्थियों ने कोविड 19 के नियमों का पालन करते हुए आदरांजलि दी। महान स्वतंत्रता सेनानी नेताजी सुभाष चंद्र बोस की याद में कृतज्ञ अरविंद इंडो पब्लिक स्कूल ने पूरी श्रद्धा एवं आस्था से कई स्पर्धाएं आयोजित की, जिसमें भाषण स्पर्धा, पोस्टर स्पर्धा, निबंध स्पर्धा, ड्राइंग एवं पेंटिंग स्पर्धा के अलावा फैंसी ड्रेस स्पर्धा में पूरे उत्साह से छात्रों ने सक्रिय भागीदारी निभाई। आज़ादी के अमृत महोत्सव श्रृंखला के अंतर्गत आयोजित नेताजी जयंती को जबरदस्त प्रतिसाद मिला। स्कूल के प्राचार्य राजेंद्र मिश्र ने वीडियो संदेश द्वारा विद्यार्थियों एवं पालकों का अभिनंदन किया। इस अवसर पर अरविंद बाबू देशमुख प्रतिष्ठान के कार्यकारी अध्यक्ष एवं पूर्व विधायक डॉक्टर आशीष देशमुख ने स्कूल के उपक्रम की सराहना करते हुए सहभागी विद्यार्थियों का अभिनंदन किया। आज़ादी का अमृत महोत्सव के अंतर्गत दक्षिण मध्य क्षेत्र सांस्कृतिक केंद्र Nagpur द्वारा नेताजी सुभाष चंद्र बोस जयंती के उपलक्ष्य में 23 जनवरी को सुबह 9 बजे शौर्य दिवस कार्यक्रम का ऑनलाइन आयोजन किया गया। इस कार्यक्रम का प्रसारण दक्षिण मध्य क्षेत्र सांस्कृतिक केंद्र Nagpur के फेसबुक पेज पर किया गया था। इस कार्यक्रम का तकरीबन साढ़े सात सौ दर्शकों ने आनंद लिया। इस कार्यक्रम का प्रारंभ जहां डाल डाल पर सोने की चिड़िया करती है बसेरा, यह सुंदर देशभक्ति गीत से हुआ। इसके पश्चात खूब लड़ी मर्दानी ने मजसी ने जयोस्तुते, मेरा रंग दे बसंती, कदम कदम बढ़ाए जा, सारे जहां से अच्छा कर चले हम फिदा, ये देश है वीर जवानों का, मेरे देश की धरती, वंदे मातरम, ए मेरे वतन के लोगों आदि देशभक्ति गीतों की रंगारंग प्रस्तुतियां दी गई। कार्यक्रम का समापन राष्ट्रगीत से हुआ। इस कार्यक्रम में देशभक्ति पर आधारित गीतों की रंगारंग प्रस्तुतियां श्री सिद्धिविनायक पब्लिसिटी Nagpur के कलाकारों द्वारा दी गई। इस कार्यक्रम का निर्माण समीर पंडित द्वारा किया गया। इसमें गायक कलाकारों में श्रेया खराबे टाकसाले, निकेता जोशी, आदित्य सावरकर, स्मित वंजारी, राधा ठेंगड़ी का समावेश था। वादक कलाकारों में अजित भालेराव, परिमल जोशी, पंकज यादव, महेंद्र वाटुलकर आदि का समावेश था। Nagpur शहर भारतीय विद्यार्थी सेना ने दिवंगत बाला साहेब ठाकरे की जयंती के अवसर पर Nagpur के शिवसेना भवन धंतोली में एक कार्यक्रम का आयोजन किया। इस अवसर पर केक काटकर व लड्डू बांटकर बाला साहेब ठाकरे की जयंती मनाई गई। इस अवसर पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तथा राज्य के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे से मांग की गई कि बाला साहेब ठाकरे को भारत रत्न सम्मान प्रदान किया जाए। कार्यक्रम में भारतीय विद्यार्थी सेना के जिला प्रमुख डॉक्टर रामचरण दुबे, प्रवीण बालमुकुंद शर्मा, भारतीय विद्यार्थी सेना के उप जिला प्रमुख अरुणा शिंदे, विलास प्रकारे, शहर प्रमुख सचिन शर्मा, मीना अडकने, आनंद चौधरी, उप शहर प्रमुख विजय थॉमस, विधानसभा संगठक राजेंद्र तिवारी, राकेश साहू, प्रकाश ठाकरे, किशोर गिरी आदि पदाधिकारी व शिवसैनिक गण उपस्थित थे। महाल स्थित रामाजीवाड़ी हनुमान मंदिर गाड़ी खाना में महाराष्ट्र प्रदेश कांग्रेस कमेटी महासचिव एडवोकेट नंदा चंद्रभान पराते, Nagpur शहर कांग्रेस कमेटी महासचिव अभिजीत ठाकरे एवं पवन चौधरी के नेतृत्व में हल्दी कुमकुम का कार्यक्रम आयोजित किया गया। कार्यक्रम में प्रमुख अतिथि के तौर पर संजना देशमुख, मंदा शेंडे, गीता हेडाऊ, शकुंतला वट्टीघरे आदि उपस्थित थे। इस अवसर पर कई महिला कार्यकर्ताओं ने कांग्रेस में प्रवेश किया। इस अवसर पर कांग्रेस नेता प्रियंका गांधी द्वारा शुरू किए गए अभियान लड़की हूं लड़ सकती हूं की शुरुआत की गई। भारत को श्रेष्ठ बनाने के लिए नागरिकों के स्वास्थ्य को भी श्रेष्ठ बनाना जरूरी है। सूर्य नमस्कार एक ऐसी क्रिया है जो तन और मन को स्वस्थ बना देती है। उक्त उद्बोधन महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हिंदी विश्वविद्यालय वर्धा के कुलपति प्रोफेसर रजनीश कुमार शुक्ल ने व्यक्त किए। भारत सरकार की ओर से स्वतंत्रता की पचहत्तरवीं वर्षगांठ पर पचहत्तर करोड़ सूर्य नमस्कार का संकल्प किया गया है। इसके तहत विश्वविद्यालय में 21 जनवरी को सूर्य नमस्कार का आयोजन किया गया। इस अवसर पर अपने संदेश में कुलपति प्रोफेसर शुक्ल ने कहा कि कुछ मिनटों के व्यायाम में स्वस्थ रहने का तरीका है सूर्य नमस्कार। यह योग का सार तत्व तथा सभी प्रकार के आसनों का निचोड़ है। उन्होंने कहा कि भारत पूरी दुनिया में योग विद्या और योग पद्धति को जीवन पद्धति बनाने के लिए प्रतिबद्ध है और योग आसनों का प्रचार जोरों पर है। हमें भी इस अभियान में अपना योगदान देना चाहिए। गांधी हिल्स पर आयोजित सूर्य नमस्कार में प्रतिकुलपति डॉक्टर चंद्रकांत रागिट, खेल समिति के अध्यक्ष प्रोफेसर नुपेंद्र प्रसाद मोदी, खेल समिति के सदस्य सचिव सहायक प्रोफेसर अनिकेत आंबेकर एवं बड़ी संख्या में विद्यार्थियों और नॉन टीचिंग स्टाफ ने योगाभ्यास किया। महाराष्ट्र लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित प्री सर्विस परीक्षा रविवार को सुचारू रूप से हुई। लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष किशोर राजे निम्बालकर ने Nagpur शहर के केंद्रों का दौरा किया और वहां स्थापित व्यवस्था का निरीक्षण किया। सेवा पूर्व परीक्षा Nagpur जिले के 32 केंद्रों पर आयोजित की गई थी। जिले के बारह छात्र लिखित परीक्षा में शामिल हुए थे। पूरी तरह से कोविड प्रोटोकॉल का पालन करते हुए परीक्षाएं कराई गई। राज्य लोक सेवा आयोग ने राज्य के 724 केंद्रों और सैंतालीस जिला केंद्रों पर दो लाख पचपन हजार छात्रों के लिए पूरी व्यवस्था की थी। उल्लेखनीय है कि कोविड काल के कारण उम्रदराज उम्मीदवारों को अवसर देने के लिए सेवा पूर्व परीक्षाओं की तिथि को बढ़ा दिया गया था। इसी के तहत रविवार को पूरे प्रदेश में संयुक्त लिखित परीक्षा का आयोजन किया गया।
महाराष्ट्र लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष किशोर राजे निम्बालकर ने राज्य सेवा पूर्व परीक्षा 2021 परीक्षा के लिए शहर के केंद्रों का दौरा किया और छात्रों के लिए बैठने की व्यवस्था और अन्य सुविधाओं के बारे में जानकारी प्राप्त की। उन्होंने doctor Baba Saheb Ambedkar college Deekshabhoomi, Dhanwate national college Congress Nagar और कमला नेहरू कॉलेज सक्करदरा का दौरा किया। मुंबई में एचसीआई के कोचिंग सेंटर में 100 सीटों की कटौती के निर्णय पर पुनर्विचार करने का आग्रह पूर्व कैबिनेट मंत्री डॉक्टर अनीस अहमद ने केंद्रीय अल्पसंख्यक मंत्री मुख्तार अब्बास नकवी को सौंपे एक ज्ञापन में किया है। साथ ही मुंबई में एचसीआई के कोचिंग सेंटर में आवासीय सिविल सेवा कोचिंग संस्थान के लिए 200 सीटों की बहाली का जोरदार आग्रह किया है। अहमद ने ज्ञापन में हज हाउस मुंबई में सिविल परीक्षा की तैयारी करने वाले योग्य मुस्लिम छात्रों को प्रभावित करने वाले निरंतर अन्याय की ओर इशारा किया। महाराष्ट्र के पूर्व अल्पसंख्यक मंत्री अहमद ने बताया कि हज हाउस मुख्य रूप से हज यात्रियों की सहायता के लिए बनाया गया था, जो साल में एक बार होता है, लेकिन यह मुंबई हज हाउस के गतिशील प्रबंधन का सराहनीय प्रयास था, जिन्होंने इसके इष्टतम उपयोग का समर्थन और प्रबंधन किया। मुस्लिम समुदाय के छात्रों के लिए सिविल सेवा के लिए आवासीय कोचिंग संस्थान के माध्यम से शेष वर्ष के लिए बुनियादी ढांचा था। अहमद ने कहा कि वह हज कमेटी ऑफ इंडिया की सीटों की संख्या को 200 से घटाकर 100 करने के फैसले को जानकर स्तब्ध है, जिसने पूरे मुस्लिम समुदाय को बड़े पैमाने पर परेशान किया है। Nagpur के लिए अगला सप्ताह अहम है और मरीजों की बढ़ती संख्या को देखते हुए जिले में स्कूल शुरू करने का फैसला लिया जाएगा। इस संबंध में अगले निर्णय की घोषणा 26 जनवरी को की जाएगी। तब तक स्कूल बंद ही रहेंगे। Nagpur में कौन से नए प्रतिबंध लगाए जाएंगे, इस पर फैसला 26 जनवरी के बाद ही लिया जाएगा। जब तक बहुत जरूरी तब तक नागरिक बाहर न निकले। लक्षण दिखाई देने पर परीक्षण करें। मास्क अनिवार्य है, बिना पहने घर से बाहर न निकले। टीकाकरण के बिना कोरोना से बचाव का कोई उपाय नहीं है, इसलिए युवा से लेकर वृद्ध व्यक्ति टीकाकरण का तत्काल लाभ उठाएं। कोरोना संक्रमित है तो स्वयं को आइसोलेट करें, सावधान रहे। मैं सुरक्षित हूँ, मेरा Nagpur सुरक्षित है। इस अभियान को स्वयं अनुशासन के साथ चलाएं। इस आशय का आह्वान जिले के पालक मंत्री डॉक्टर नितिन राउत ने किया। वे कोविड 19 महामारी के प्रबंधन को लेकर वरिष्ठ चिकित्सकों तथा टास्क फोर्स के अधिकारियों की एक बैठक में बोल रहे थे। Nagpur में एक दिन में नए पॉजिटिव मरीजों की संख्या 5000 से अधिक हो गई है। बैठक में कोरोना मामलों की संख्या को नियंत्रित करने के मुद्दे पर विस्तार से चर्चा की गई है। महिला व बाल कल्याण मंत्री एडवोकेट यशोमती ठाकुर ने अपने Nagpur प्रवास पर बताया कि जिला परिषद, महानगरपालिका, नगरपालिका जैसे सभी स्थानीय निकायों को उनके बजट की जांच प्रतिशत निधि महिला व बाल कल्याण पर खर्च करने के निर्देश राज्य सरकार ने दिए हैं। इससे महिला व बच्चों की विकास योजनाओं की निधि की समस्या हल होने में मदद मिलेगी।
एडवोकेट ठाकुर ने राज्यसभा के पूर्व सांसद विजय दर्डा से सदिच्छा भेंट की। इस दौरान उन्होंने विभिन्न विषयों पर विजय दर्डा से विस्तारपूर्वक चर्चा की। चर्चा में उन्होंने कहा कि स्थानीय निकायों के बजट की पाँच प्रतिशत रकम महिला व बाल कल्याण के लिए आरक्षित रखने का निर्णय लिया गया है। इस पर अमल करने के लिए आग्रह किया जा रहा है। इस प्रकार राज्य सरकार नए सिरे से महिला नीति भी बना रही है। साथ ही प्रत्येक जिले में महिला व बाल कल्याण भवन बनाने का कार्य भी चल रहा है। महिला व बाल कल्याण विभाग के साथ ही महिला आर्थिक विकास मंडल, महिला आयोग आदि से संबंधित कामकाज एक ही छत के नीचे संभव हो सकेगा। दो बार के ओलंपिक पदक विजेता पीवी सिंधु ने रविवार को Nagpur की बेहतरीन बैडमिंटन खिलाड़ी मालविका बंसोड़ को हराते हुए Syed Modi international badminton tournament के महिला एकल का खिताब अपने नाम कर लिया। हाल ही में साइना नेहवाल को हराते हुए सभी का ध्यान अपनी ओर खींचने वाली Nagpur की मालविका बंसोड़ पर स्टार शटलर सिंधु भारी पड़ी और 21-13, 21-16 से हारकर सिंधु ने खिताब अपने नाम कर लिया। इससे पहले रूसी प्रतिद्वंद्वी एवजेनिया कोसेतस्काया के सेमीफाइनल में रिटायर्ड हर्ट होने से सिंधु फाइनल में पहुंची थी। शीर्ष वरीय सिंधु ने आसानी से पहला गेम 21-11 से जीत लिया था, जिसके बाद कोसेतस्काया दूसरे महिला एकल सेमीफाइनल मैच में रिटायर्ड हर्ट होने के कारण खेल से हट गई थी। वहीं मालविका बंसोड़ ने तीन गेम तक चले सेमीफाइनल में एक अन्य भारतीय अनुपमा उपाध्याय को 19-21, 21-19, 21-7 से पराजित किया। कोविड 19 के कई मामलों के कारण कई शीर्ष खिलाड़ियों की गैर मौजूदगी में हो रहे इस टूर्नामेंट में शीर्ष वरीय सिंधु को एक तरफा फाइनल में मालविका के खिलाफ 21-13 और 21-16 की जीत के दौरान अधिक मेहनत नहीं करनी पड़ी।
तो nagpur HULCHAL में आज इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews। नमस्कार।